हेलो फ्रेंट्स वेलकम बैक माई चैनल तो दोस्तों यह वीडियो बना रहा हूं मैं भी जो इमर्सन रोड है जो पानी करम करने वाली रोड जो महंगी रोड परचेज नहीं कर सकते हैं तो उनके लिए यह वीडियो इंपोड़न होने वाला है अगर आप भी इस तरीके से एक अब्लेशन बाट के आज साथ का यह उचकते हैं तो इस तरीके आप लेसकते हैं क्योंकि हमें कुछ पी चीज ज़्यादा करना नहीं कम से कम खर्च में बनाना है 30 रुपे यह 20 रुपेमिंगे लिए इस तरीके का एलिमेंट को हम थोड़ा फैला लेंगे दोस्तों इस element को थोड़ा ना हम खीच लेंगे पहले से ही जिससे कि यह इकसार होकर के लग जाए मतलब कम बढ़तीना रहे कहीं पर भी ठीक है और दोस्तों हमें लेना है दो पेच दो या तीन पेच जिपसन वाले या कोई से भी पेच ले सकते हैं आप जो लकडी में आसानी पेच को यहां पर लगा दिया इस तरीके से ठीक है अभी हमें इस प्रिंग को कैसे लपेट ना वह दिहान से देख लीजिए वह इसका मैं कनक्शन होता है तो अब भी हम क्या करेंगे इस तरीके से इस पर लपेट दुए चलेंगे लेकिन धिहान रखना इस प्रिंग आप टाइक हो सकता तो इस बात का दिहान करते हैं नी के इस तरीके से हम स्को अपर कि ए फिरसे कोई बहाजDra लगाएंगे तो एस तरीके से लेकynn के चलेंगे वह लेकर लगा जाए इसमें आपको ठीक से समझ में आ जाएगा इस तरीके से दोस्तों हम ने इसको पूरे को लपेट दिया है यहां से और यहां पर फिर से एक पेश लगाए हमने दोस्तों आप चोटा पेश ले सकते हैं यह बड़ा पेश है क्योंकि अभी छोटा पेश था नहीं हमा हो जाए लेगे जोंतों इसमें ले लेंगे इंपुट देना है उसके लिए ले लेंगे बार के तरफ आप इसपर दोटा है यहाँ पर लगा सकते हैं बाटर इना यूज करते वह देषाने कि स्प्रिंग पूरा पानी में डूबा हुआ हूँआ चाहिए इस्प्रिंग अगर ऊपर रहे तो आपकी लकडी को जला देगा ठीक है इसलिए इस्प्रिंग पूरा पानी में डूबा हुआ होना चाहिए जब आप इसको यूज कर रहे होते हैं बना लकडी जल जाएगी एक दम कंप्लीट है उड़ते ही आ रहे है दोस्तो मैंने काफ़ी इसको यूज किया है इस तरीके से बिल्कुल सेफ है लेकिन पानी में उगली डूबाओक नहीं देखना आपको किसी को भी बरना करंट मारने के फुल चांस है एक सो एक परसेंट करंट मारेगा अगर आपने पानी में उगली डूब दिया तो दोस्तों समय में आगे होगा कि आप प्यार से आराम से करके इस तरीके का एक क्यूमेंट बना सकते हैं ठीक है तो वीडियो पसंद आदे वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो देखने आप के लिए आप सबी के दन्यवाद थैंक्यू